अयोध्या में भगवान राम का मंदिर बने, इसके लिए तमाम लोगों ने तरह तरह के संकल्प लिए। कुछ लोगों ने पगड़ी उतार दी कि जब प्रभु राम का मंदिर बनेगा तभी पगड़ी धारण करेंगे। कुछ लोगों ने पाँव के चप्पल और जूते पहनना छोड़ दिया। उसी तरह से Gorakhpur में भी कुछ लोगों ने एक संकल्प लिया था, हनुमान जी के सामने संकल्प लिया था कि प्रभु श्री राम का मंदिर अयोध्या में बने, कौन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं हो ता तुम पाही। इसी संकल्प के साथ सुंदरकांड का पाठ 2010 से अनवरत चल रहा है। प्रतिदिन शाम को 6 से 7 के बीच में शुरू होता है और डेढ़ घंटा दो घंटे तक ये लोग पाठ करते हैं। इनका इनका एक ही सपना था कि भगवान राम का अयोध्या में मंदिर बन जाए, उसी के तहत ये चल रहा है। देखिए प्रभु का पूरा दरबार सजा हुआ है, हनुमान जी हैं, सीताराम जी हैं, भोलेनाथ हैं, राधे श्याम जी हैं और उधर माता दुर्गा जी हैं। ऊपर लिखा भी है कि श्री रामचरितमानस अखंड पाठ, ये लगातार चल रहा है सनातन की ओर से ये चल रहा है। हमारे साथ कुछ लोग हैं, आइए हम उनसे बात करते हैं। तो ये आयोजन लगातार चल रहा है, मतलब अयोध्या में भगवान राम का मंदिर बने इसी संकल्प के साथ।
जी, जी, ये 2010 से चल रहा है। हम लोगों का संकल्प है कि जब तक हनुमान जब तक राम जी का मंदिर नहीं बन जाएगा तब तक हम लोग लगातार करेंगे।
अब तो मंदिर बन बन गया है, तो आगे भी ये जारी रहेगा,
जी, जब तक प्रभु की इच्छा रहेगी तब तक ये जारी रहेगा।
हर इच्छा तक ये जारी रहेगा, लगातार चलेगा।
जी, जी, बिल्कुल, हर इच्छा तक।
आप लोगों का उत्साह एकदम बना हुआ है कि मतलब लगातार चले, भगवान का नाम लेते रहें और राम काज होता रहे।
जी, जी। हाँ, हाँ, बिल्कुल एकदम। हम लोगों के वहाँ एक संपुट रखा गया है कि विश्व भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत सोई। और इसका यह है कि पूरे विश्व का भरण पोषण करने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी, सबका कल्याण हो, सबका वो उद्गार हो, इसी भावना से और राम मंदिर बने इसी भावना से हम लोग लगातार ये कार्यक्रम प्रतिदिन करते हैं शाम को छः बजे से सात बजे तक।
हमारी संस्कृति भी है वसुंधैव कुटुम्बकम की। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर? राम मंदिर बन गया अयोध्या में और 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा है, उद्घाटन भी है।
राम मंदिर बनने का तो हम लोग काफ़ी दिन से इंतज़ार कर रहे थे कि कुछ ऐसा हो और राम मंदिर बने, क्योंकि कहा भी जाता है कि राम राज्य बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब शोका। और अब राम राज्य ही है इस समय और हमको हम लोग उम्मीद भी करते हैं कि अब राम मंदिर विराजमान होने के बाद हम लोग हर्षोल्लास में हैं और उसी हर्षोल्लास के साथ भगवान के मंगल पाठ, मंगल बधाई और ये सुंदरकांड पाठ हम लोग नित्य कर रहे हैं। और हम चाहते हैं प्रभु विराजमान हो, सर्वस्व विश्व का कल्याण हो। जय श्री सीताराम।
देखिए आप लोगों का कितनी अच्छी सोच है। हमारे साथ पंडित जी भी हैं, आइए हम इनसे भी बात करते हैं। हाँ,
सीताराम।
कुछ भगवान का दो एक श्लोक जो आप पढ़ रहे थे उसको बताइए।
आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाभ्यां।
काभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्।
रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः।
अम्बोज श्यामल कोमलांगम सीता समारोपित वाम भागम पाणो महासायक चारुचापं नमामि रघुवंशनाथम।
नीलाम्बुजश्यामलकोमलाङ्गं सीतासमारोपितवामभागं पाणौ महासायकचारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथम्।
इसका मतलब ये बता दीजिए क्या है अर्थ इसका।
मतलब साधारण तौर पर कहा गया है, जग में सुंदर हैं दो नाम, चाहे कृष्ण को हो या राम। तो हरि के बिना जो हम सबके पालन करता है उनके बिना किसी का कल्याण नहीं हो सकता है। और हम सबके सनातन संस्कृति में चार पुरुषार्थ बताए गए हैं और चारों पुरुषार्थों में सबसे श्रेष्ठ पुरुषार्थ मोक्ष है। और उस मोक्ष को पाने के लिए हम सबके मनुष्यों ने, क्योंकि जो गृहस्थ आश्रम के लोग हैं उनके ऊपर सभी वर्गों के लोगों का भीड़ रहता है, तो इसी वजह से मोक्ष तक जाना दुरूह हो जाता है, ज्ञान को पाना दुरूह हो जाता है। तो इसी वजह से सगुन धारा चली और उसी सगुन धारा में श्री रामचंद्र जी का, श्री कृष्ण जी का जो सगुन उपासक हैं वह सब इस धारा को आगे निरंतर लेते जा रहे हैं। और श्री रामचंद्र में सब है, जैसे कहा गया है राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम ततुल्यम श्री राम नाम वराने में। मतलब अगर श्री एक राम जी का ही नाम ले लिया जाता है तो समस्त देवी देवता तृप्त हो जाते हैं और जीवन कल्याणमय हो जाता है।
आपका कहना है कि भगवान राम का नाम लेने से ही सारे लोग मतलब देवता तृप्त हो जाते हैं और मनुष्य को मोक्ष की प्राप्ति होती है। हमारे साथ और भी कुछ लोग हैं, इनसे भी बात करते हैं। आपका क्या नाम है?
केशव पांडे।
क्या कहना चाहेंगे जो आप लोग अखंड ये सुंदरकांड का पाठ लगातार कर रहे हैं विगत तेरह चौदह वर्ष से?
देखिए, ये प्रभु के अंतः प्रेरणा से ही यह कार्य हम लोग शुरू किए और एक हम लोगों का लक्ष्य था कि भगवान का मंदिर बन जाए अयोध्या में, प्राण प्रतिष्ठा हो जाए, उसी को लेकर हम लोग यह शुरू से 2010 से लगभग हम लोग यह कार्य कर रहे हैं सुंदरकांड का। छः बजे से लेके छः बजे से शुरू होता है, एक डेढ़ घंटा लगता है, कार्य हम लोग करते हैं।
मतलब जब तक प्रभु की इच्छा रहती है आप भजन चलता रहता है।
हाँ हाँ प्रभु जब तक प्रेरणा, प्रभु की प्रेरणा जब तक मिलती रहेगी तब तक हम लोग ये कार्य करते रहेंगे।
आप भी कुछ कहना चाहेंगे? क्या नाम है?
शिवेंद्र कुमार तिवारी।
ये जो संकल्प लेकर आप चले थे तो ये संकल्प अब पूरा होने वाला है आपका, तो किस तरह का हर्ष है आपको?
हम्म। हाँ विश्व विश्व कल विश्व कल्याणार्थ ये इसका निमित्त किया गया।
खुशी।
2010 से अनवरत डेली शाम को हम लोग इस पाठ को करते हैं और यह अनवरत चलता रहेगा।
विश्व लोक कल्याणार्थ है ये।
विश्व के कल्याण के लिए आगे भी मान लो राम मंदिर बनने के बाद भी आगे भी जारी रहेगा, जब तक प्रभु की इच्छा रहेगी चलता रहेगा।
अनो, अनो, अनवरत चलता रहेगा बिना इंटरप्ट। हाँ, बिना इंटरप्ट जी।
देखिए आप लोगों का उत्साह काफ़ी मतलब हाई है और हमारे साथ और भी लोग हैं। सर क्या नाम है आपका?
ब्रजेश राम।
तो ये जो संकल्प आपने लिया था कि मतलब ये सुंदरकांड अनवरत चले, अब तो वो संकल्प पूरा हो रहा है, क्या कहना है, किस तरह का हर्ष है आपको?
आज हम सभी के लिए ये हर्ष का विषय है कि अपने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामलला अपने उस जन्मभूमि पर विराजेंगे जहाँ पर उन्होंने महाराजा विक्रमादित्य ने उस मंदिर को बनवाया था और मीर बाकी ने उस मंदिर को तोड़ा था। 500 साल के इतिहास में लड़ाई के बाद अब जाकर अपने रामलला अपने उस गर्भगृह पर विराजमान होंगे। और हम लोग सुंदरकांड हनुमान जी का कहा जाता है कि राम काज किन्हीं बिनु मोहि कहाँ विश्राम, हनुमान जी महाराज राम काज के लिए ही वो थे। तो सुंदरकांड एक ऐसा मानस पाठ में गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है कि उसमें राम के जितने कठिन काम हैं वो हनुमान जी महाराज ने किष्किंधा कांड से सुंदरकांड के बीच में कहा है। तो भगवान राम का भव्य मंदिर वहाँ पर बने, इस निमित्त हम लोग सुंदरकांड का पाठ नियमित कर रहे हैं। और अब 22 जनवरी को जब अपने गर्भगृह पर रामलला विराजमान होंगे उसके बाद भी ये सुंदरकांड चलेगा, क्योंकि समाज में बहुत ऐसे काम हैं जो राम के युग का, राम का जो राज्य है, राम राज्य है, उसके लिए बहुत समाज, हिंदू समाज को भी काम करना है। इस नाते एक सुंदरकांड का पाठ आगे भी हम लोग इस तरह से करते रहेंगे।
राम राज्य की स्थापना के लिए प्रयास आगे भी जारी रहेगा। आप लोग सुंदरकांड पाठ कर रहे थे, इसको थोड़ा सा आप लोग बजा करके कुछ दो एक चौपाई सुनाइए हमारे दर्शकों को। देखिए आप लोगों का ढोल और सारा कुछ यहाँ पर है, ये लोग बजा रहे हैं और शुरू करें।
भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत यस होई। निस भरण पोषण कर जोई, ताकर नाम भरत। ओम बलि बाधत प्रभु बाढ़ बो, सोतन बरनिन जाई। उभय घरी महदीनी, सात प्रदक्षिणी।
देखिए आप लोगों का पाठ शुरू हो गया है, ये अनवरत जारी रहेगा, आगे भी जारी रहेगा, राम मंदिर बनने के बाद भी जारी रहेगा, क्योंकि जगत का कल्याण, लोक कल्याण भी इस आयोजन की मंशा है। कैमरामैन अरशद खान के साथ डॉक्टर सुंदर कुमार मिश्रा, TV9 Gorakhpur.